वेल जब सूरज चकोर की मदद करने पहुँचते हैं तभी कुछ रोमांचक पल होते हैं सूरज चकोर के बीच और चकोर सूरज को कमल नारायन के उपर नज़र रखने को कहती है और बोलती है कि उसे ये भी देखना होगा कि रागनी और विवान कमल नारायन को और जी हाँ नील ने पहना दी है नीला को हत कड़ी और ये सुनकर अवनी भाग कर अली के साथ अपनी मा के पास आती है दरसल ये नीला और नील का प्लान है ताकि अवनी वापस नील के साथ उसके घर में रहने लगे अपनी बात मनवाने के लिए नील ये नाटक करता है और नीला साथ नभाना साथ्या में भवानी ने इस बार फिर चली है बेहद खतरनाक चाल। उसने मीरा को किदनाप किया है और कैद करके रखा है गौरा हाउस में यानि उसी के कमरे में। दरसल भवानी ने मीरा को शीशे के पीछे बांधा हुआ है जहां से वो सब देख सकती है पर कोई उसे नहीं देख सकता। वो अपने आखों के सामने विद्या को परिशान देख रही है, अपने बच्चों को रोता हुआ देख रही है, धरम को भी देख सकती है, पर उन्हें बता नहीं पा रही कि वो यहीं उनके पास है.